आप सभी लोगों का हमारे चैनल ट्रेंडिंग वन पर स्वागत है आज हम इस वीडियो में एक ऐसी शक्ती की बात करेंगे जो दुनिया की सबसे बड़ी और सबसे शक्तिशाली सेनाओं में से एक है भारतिय सेना भारतिय सेना में तीन प्रकार की सेना होती है इंडियन आर्मी, इंडियन नेवी, इंडियन एरफोर्स पहले जानते हैं इंडियन आर्मी के बारे में इंडियन आर्मी के हेड जेनरल मनोज पांडे P.V.S.M. है और इसके अंदर साथ फोर्सेज है पहली है मारकोस कमांडोस जो की गुप्त अभियानों, जासूसी, पानी में लडने और आतंकवाद को रोकने का काम करती है दूसरी नैशनल सिक्योरिटी गार्ड्स वे महत्वपूर्ण लोगों की रक्षा करते हैं तूट फूट की जाँच करते हैं और देश में महत्वपूर्ण स्थानों पर आतंकवादी हमलों को रोकते हैं तीसरी है परा-SF जिनका मुख्य काम पैराशूट का उपयोग करके सैनिकों को दुश्मन की सीमा के पीछे छोड़ना है एक बार वहाँ पहुँचकर वे दुश्मन पर पीछे से हमला करते हैं और वे जो करते हैं उसमें वास्तव में अच्छे हैं चौथी है गरुड कमांडो फोर्स यह भारत में न्यू फोर्स है और उनके पास प्रमुख वायू सेना बेसिस की रक्षा करने आपदाओं के दौरान सहायता करने और हवाई अभियानों का समर्थन करने जैसी बड़ी रिस्पॉंसिबिलिटीज है पांचवी है घातक फोर्स यह बाकी बटालियन से आगे बढ़कर हमला करते हैं केवल सबसे मजबूत और सबसे प्रेरित सैनिक ही घातक फोर्स में शामिल हो पाते हैं वे आतंकवादी हमलो बंधकों को छुडाने और उग्रवाद से लड़ने जैसी कठिन परिस्थितियों को सरल भाषा में संभालते हैं छटी है कोबरा कमांडो यह CRPF की एक विशेश गोरिला युद्ध कमांडो यूनिट है जिसके पास जंगलों में लड़ने में एक्सपर्टीज है मेजॉरिटी कोबरा टीम कमांडो जवानों में कठोर मानसिक और अत्यंत विपरीत परिस्थितियों में लड़ने में महारत हासिल है अब आखरी फोर्स है Special Frontier Force भारत की एक खास ओपरेशन यूनिट है ये यूनिट चीनी सीमा पर अपने खोफिया ओपरेशन और खोफिया जानकारी जुटाने के लिए जानी जाती है ये इंडियन आर्मी का हिस्सा तो नहीं है लेकिन उसके कंट्रोल में काम करती है ये सीधा भारत की खोफिया एजनसी रौ के जरिये सीधा प्रधान मंत्री को रिपोर्ट करती है ये डाइरेक्ट एक्षन से लेकर खोफिया ओपरेशन को अन्जाम देती है अब जानते हैं इंडियन नेवी के बारे में इंडियन नेवी के हेड चीफ आफ नेवल स्टाफ आफ इंडिया आर हारी कुमर है नौसेना का मुख्य लक्ष्य भारत की समुद्री सीमाओं की रक्षा करना है ये भारत के क्षेत्र, लोगो या समुद्री हितों पर किसी भी हमले या खतरे को रोकने के लिए सेना के अन्य हिस्सों के साथ मिलकर काम करता है चाहे वह शान्ती के दौरान हो या युद्ध के समय नौसेना कई अलग-अलग काम करती है जैसे युद्ध में लड़ना या आपदाओं के दौरान सहायता करना अब जानते हैं इंडियन एर फोर्स के बारे में इंडियन एर फोर्स के चीफ मार्शल वी आर चौधरी है इंडियन एर फोर्स मुख्य काम भारत के ऊपर आकाश की रक्षा करना और युद्ध के दौरान हवाई युद्ध लड़ना है भारत में 60 से अधिक एर बेस है जिन्हें साथ कमांडों में बाटा गया है ट्रेनिंग कमांड एंड वेस्टर्न एर कमांड हमारी सेना एक ऐसी शक्ती है जिसने बीरता, साहस और समर्पन के आदर्शों को पूरी दुनिया में प्रस्तुत किया जाता है धन्यवाद दोस्तों कि आपने हमारे साथ इस वीडियो को देखा अगर आपको हमारी सेना के बारे में और अधिक जानकारी चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें जय हिंद, जय भारत